हाय दोस्तों, आज हम यहाँ पर civil site visit कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम करेंगे bonding between old structure and जो न्यू प्रपोज स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट हम यूज़ कर रहे हैं आर्मेंट, ये German Company है। एक ग्राउट हम यूज़ करेंगे, इसमें तीन मटेरियल हमें मिलेंगे, base material and hardener and T agent. इन तीनों को हमें मिक्स कर कर यहाँ पर ग्राउट अप्लाई करना है। ओके, यहाँ पर ये जो रेजिन है, यहाँ पर हम इसको रेजिन को थोड़ा सा लेंगे। उसके बाद हम इसमें मिक्स करेंगे टी एजेंट, जो वाइट कलर का पाउडर आएगा इसमें वो वाला। तो इन दोनों को हमें अच्छी तरह से होमोजीनियस मिक्स देना है। ओके, एयर बबल्स ना रहे इसमें, तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो हम इसमें डालेंगे अभी हार्डनर। ओके, तो हार्डनर आपके वेदर पर डिपेंड होता है। अगर ज़्यादा हार्डनर डालेंगे तो क्या होगा, जल्दी से हार्ड हो जाएगा ये, सेटिंग टाइम इसकी जल्दी कम हो जाएगी और ये जल्दी हार्ड हो जाएगा। और अगर हॉट वेदर है तो क्या कीजिए, ज़्यादा ना डालें हार्डनर, जल्दी हार्ड हो जाएगा। तो इसलिए आप अपने वेदर के कंडीशन पर भी यह हार्डनर मिक्स कर सकते हो। तो ये जो रॉड लेंगे हम, इस पर अप्लाई करेंगे। अब ये, ये क्लीन रॉड है, डस्ट फ्री रॉड हमने यहाँ पर लिए है और इस पर एक ब्रश की हेल्प से यहाँ पर अप्लाई करेंगे इसको। तो दोस्तों, आप कोई कॉन्ट्रैक्टर हो या इंजीनियर या कोई सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स भी हो जो देख रहे हैं, ये कभी भी आप नॉलेज में रखिएगा, क्योंकि ये हमें अच्छी तरह से यहाँ पर बॉन्ड बनाना है। तो क्योंकि ये old स्ट्रक्चर है, हमें यहाँ पर New Structure को कंटिन्यू कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो लोड आएंगे ये ट्रांसफ़र होने चाहिए और ये अच्छी तरह से बॉन्डिंग में होना चाहिए। तो इसलिए हम इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सीधी तरह से रॉड डाल देंगे तो ये उतना स्टिकी नहीं होगा, बॉन्ड नहीं देगा। तो इस तरह से एम्बेड कीजिए उसके अंदर। ओके, तो अराउंड 6 इंच टू 9 इंच तक आप इसमें होल कीजिए ड्रिल करके। तो इसके बाद हम हैमर की मदद से ये जो रॉड है इसको यहाँ पर अंदर इंसर्ट करेंगे। तो कभी भी ध्यान रखिएगा, ये ज़रूर यूज़ कीजिएगा अपने साइट या प्रोजेक्ट पर। तो इस तरह से हम यहाँ पर जो है ये रॉड एम्बेड कर चुके हैं। इसी तरह से हम ये जो 4 रॉड है ये यहाँ पर लगाएंगे और जो है बाद में उसके बाद आखिर में इसको लैपिंग जो है वो लेकर बाइंडिंग वायर से यहाँ पर हम इसको बाइंड करेंगे। तो सेम प्रोसेस आप सभी होल को रिपीट करें। ओके, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.